देश में Rupay Card और BHIM-UPI पेमेंट को बढ़ावा देने के लिए केंद्र सरकार ने बैंकों को प्रोत्साहन राशि देने का फैसला किया है। शनिवार को इस सिलसिले में सरकार की तरफ से अधिसूचना जारी कर दी गई है। बैंकों को सरकार की तरफ से 2600 करोड़ रुपए दिए जाएंगे ताकि बैंक Rupay Card और BHIM-UPI के जरिए होने वाले लेन देन पर ग्राहकों से किसी तरीके का शुल्क ना वसूलें। सर, ये स्कीम कैसे काम करेगी?
पहली बार सरकार बैंकों को कुछ अलग से देने जा रही है यूपीआई और भीम जैसे ट्रांजैक्शंस को बढ़ावा देने के लिए। ऐसा इसलिए हो रहा है क्योंकि पिछले दो तीन साल से Banks इस बात की शिकायत लगातार कर रहे थे कि ये एक इकलौती ऐसी सर्विस है जो मुफ्त में लोगों को देते हैं, क्योंकि ज़्यादातर बैंकिंग सेवाओं पर किसी न किसी तरह से प्रत्यक्ष या परोक्ष रूप से कोई ना कोई फीस ज़रूर लगती है। पर भारत में जो सबसे बड़ा हिस्सा है ऑनलाइन ट्रांजेक्शन्स का, जो यूपीए जो यूपीआई के थ्रू हो रहा है, उसमें बैंकों का पूरा नेटवर्क, बैंकों का पूरा सिस्टम इस्तेमाल तो होता है, पर बैंकों को उसके बदले कुछ नहीं मिलता। और इसलिए बैंकों की तरफ से इस बात का दबाव था सरकार पर कि यदि वे यदि सरकार उनको उन्हें सीधी कोई मदद नहीं देती तो बैंकों को इस पर कोई फीस लगानी होगी। तो पहली बार भारत में पेमेंट प्रमोशन सब्सिडीज शुरू हो रही हैं।
शुरू हो।
ये भारत का पेमेंट प्रमोशन या इलेक्ट्रॉनिक पेमेंट प्रमोशन सब्सिडी का पहला प्रयोग है, जिसका बिल है 2600 करोड़ रुपए। वो 2600 करोड़ रुपए का बिल हम और आप टैक्स पेयर बजट से चुकाएंगे और ये पैसा बैंकों को दिया जाएगा। बैंकों को 0.4% छोटे ट्रांजैक्शंस के लिए ये दिया जा रहा है, दो हज़ार रुपये तक के ट्रांजैक्शंस जो पर्सन टू पर्सन और person to person to merchant के बीच में हो रहे हैं, पर्सन टू पर्सन नहीं बल्कि पर्सन टू मर्चेंट के बीच हो रहे हैं। एक व्यापार, एक दुकान से सामान लेने या कहीं से सामान खरीदने पर दो हज़ार रुपये तक के ट्रांजैक्शंस पर पर सरकार बैंकों को इस स्कीम के तहत करीब करीब 0.4% जिसमें अधिकतम सौ रुपये तक का इंसेंटिव देगी, जो कि लो वॉल्यूम ट्रांजैक्शंस पर, कम आकार के ट्रांजैक्शंस पर दिया जाएगा। और इसके बाद बैंक कम से कम फिलहाल आपको जो यूपीआई यूपीआई सुविधा दे रहे हैं और जिनका हम और आप बाकी लोग इस्तेमाल करते हैं, उन पर कोई फीस नहीं लगाएंगे। लेकिन यहाँ से भारत के डिजिटल पेमेंट सिस्टम में एक बड़ा शिफ्ट शुरू हो रहा है। सरकार कब तक बैंकों को ये दो हज़ार छह पहले ये भी स्कीम लागू की गई है, कितने ट्रांजैक्शंस पर कितना कितना पैसा दिया जाएगा ये बाद में पता चलेगा, क्योंकि इसके बाद बैंकों में यूपीआई ट्रांजैक्शन तो बहुत तेज़ी से बढ़ रहे हैं। उसके बाद सरकार सरकार ये तय करेगी कि शायद ये स्कीम कब तक जारी रखी जाए या फिर क्रमशः इसे किसी तरह से किसी फीस के दायरे में लाया जाए।